Hi guys, welcome to Y C T books. Youth Competition Times के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, जॉब नोटिफिकेशन की सीरीज चल रही थी, तो आज बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो भी स्टूडेंट पीजीसीआईएल में जॉब करना चाहते हैं उनके लिए बम्पर वैकेंसी आई हुई है। आठ सौ वैकेंसीज आई हुई है विभिन्न विभिन्न कैटेगरीज की। वो सारी चीजें हम डिटेल से आप बताने वाले हैं। सबसे पहले खुशखबरी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये नोटिफिकेशन आज देख रहे होंगे, आज की डेट जो पंद्रह नवंबर है उस डेट की नोटिफिकेशन रहने वाली है। एडवर्टाइजमेंट नंबर सी सी नौ दो हज़ार बाईस की ये डिटेल ये रहने वाली है। तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन की तरफ से ये वैकेंसी आई हुई है, पूरा पीजीसीआईएल की तरफ से पूरा डिटेल के साथ हम आपको बताने वाले हैं। इसकी अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो हम अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करते हैं, वहां से आप डिटेल भी प्राप्त कर सकते हैं। और उसके साथ ही साथ हम कुछ चीजें हैं जो इस वैकेंसी से रिलेटेड है पूरी चीजें बताएंगे। आपको पता होना चाहिए कि पीजीसीआईएल एक महारत्ना पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज है जो ministry of power government of India के अंतर्गत आती है। उसके अंदर यानी G O I government of India की तरफ से आती है। और आठ सौ वैकेंसी बहुत ज्यादा वैकेंसीज होती है। अब बहुत दिनों बाद इतनी ज्यादा वैकेंसी आई हुई है, किसके लिए? फील्ड इंजीनियर के लिए आई हुई है। Engagement of experience personnel on contract basis ये जॉब रहने वाली है। पूरी डिटेल हम बताने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नया है चैनल तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूथ कंसर्न टाइम्स के ऑफिशियल चैनल पर हम लगातार ऐसे वीडियोज आपके लिए लाते रहते हैं, जॉब अपडेट आपके लिए पूरा डिटेल के साथ लाते रहते हैं। तो यह वीडियो शुरू करते हैं, पूरा डिटेल बताते हैं पोस्ट कौन कौन सी रहने वाली है, क्या डिटेल उसके रहने वाली है। तो नेम ऑफ the post जो रहने वाला है वो फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए पचास वैकेंसीज रहने वाली है। सबसे ज्यादा इसमें आपको अनरिजर्व की कैटेगरी के लिए ये आपका वर्टिकल रिजर्वेशन रहने वाला है, ये आपका हॉरिजॉन्टल रहने वाला है। तो ये चीजें अलग है, ये चीजें अलग रहने वाली है, ये चीजें ध्यान दीजिएगा। हैश टैग लगा हुआ है यहाँ पे, ये चीजें ध्यान दीजिए, ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है और ये आपका वर्टिकल है। तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए पचास वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए पंद्रह वैकेंसी है, I T information technology की पंद्रह वैकेंसी रहने वाली है। अगर हम फील्ड सर्वेयर इलेक्ट्रिकल की बात करते हैं तो चार सौ अस्सी वैकेंसी, तो चार सौ अस्सी ये हो गया, पचास ये हो गया। इसके बाद field supervisor electronics and communication दो सौ चालीस वैकेंसी हो गई और पंद्रह वैकेंसी है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के टोटल दो सौ पचपन वैकेंसी है। और आपका फील्ड इलेक्ट्रिकल के लिए आपको टोटल पाँच सौ तीस है। कुछ उसमें फील्ड इंजीनियर और कुछ कुछ फील्ड सुपरवाइजर के लिए वैकेंसी रहने वाली है। ये पूरी डिटेल रहने वाली है कि इसमें कितनी वैकेंसी रहने वाली है, एस टी वालों के लिए, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए, S C, O B C, unreserved, पूरे डिटेल के साथ आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलने वाला है। अब ये बात होती है कि फॉर्म कब से फिल करना स्टार्ट होगा। जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है उसके डिटेल भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी कि क्या रहे, डिफरेंट सब कैटेगरी रहने वाला है, पी डब्ल्यू डी के लिए क्या रहने वाला है, वो यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलने वाला है। किस कैटेगरी में कौन कौन से एलिजिबल होंगे यहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ से उसका फुल फॉर्म है, ये आपको दिया गया है। अपर लिमिट क्या होगी, candidate should not had been born before nineteen ninety three और आफ्टर दो हज़ार चार, यानी कि दो हज़ार चार के बाद जिनका जन्म हुआ है वो, या नाइनटीन नाइंटी थ्री के पहले जिनका जन्म हुआ है वो ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। तो आपका ग्यारह दिसंबर को उनतीस ईयर हो, होना चाहिए।
ठीक है। इसके बाद आपका जो नेम ऑफ पोस्ट है, कितने ईयर का एक्सपीरियंस है, वन ईयर का एक्सपीरियंस आपको सभी डिपार्टमेंट में मांगा गया है, चाहे वो फील्ड इंजीनियर का हो या फुल फील्ड सुपरवाइजर का। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एसेंशियल क्वालिफिकेशन बी ई या बीटेक या बी एस सी आपकी इंजीनियरिंग में हो, इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन में, तो वहाँ आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपका field experience should be have one year post qualification experience of design engineering, construction, testing, commissioning या O and M, rural electronics, electrification में, डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट सिस्टम में, इन सब में होगा। तो आपका बी बीटेक होना चाहिए, वन ईयर का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। पोस्ट कोड दो सौ आठ, दो सौ नौ के लिए भी आपका वही रहना चाहिए, आपका वन ईयर एक्सपीरियंस रहना चाहिए। I T के लिए भी आपको वन ईयर एक्सपीरियंस रहने वाला है। और सुपरवाइजर के लिए भी आपका पूरा full time diploma in electrical equivalent discipline from recognised technical board institute with minimum fifty five percent mark, यानी कि यहाँ पे आपका डिप्लोमा के लिए रहने वाला है। Higher technical education like B Tech, B M Tech, M Tech with और without diploma is not allowed. अगर आपने डिप्लोमा करके बीटेक किया हुआ है तो इसमें आप एलिजिबल नहीं है, ये चीजें ध्यान रखिएगा। एक्सपीरियंस क्या है, वन ईयर का एक्सपीरियंस आपको मांगा गया है, तो वन ईयर का एक्सपीरियंस है। अगर आपने डिप्लोमा के साथ बीटेक किया हुआ है तब भी आप अलाउड नहीं है। इसमें लिखा हुआ है with or without diploma is not allowed, ठीक है। अगर आपने बीटेक किया हुआ है, एमटेक किया हुआ है, बीटेक बी किया हुआ है, तो यहाँ पे पीजीसीआईएल में आप एलिजिबल नहीं रहने वाले हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। पोस्ट कोड दो सौ ग्यारह के लिए आपका फील्ड सुपरवाइजर के लिए रहने वाला है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए भी वही सब चीजें हैं, आपका डिप्लोमा होना चाहिए, वन ईयर के एक्सपीरियंस। तो दो चीजें आप ध्यान रखिएगा यहाँ पे कि फील्ड एक्सपीरियंस भी वन ईयर का होना चाहिए, और जो ज्यादा वैकेंसीज आई हुई है जिसमें इसमें चार सौ अस्सी और आपकी दो सौ चालीस वैकेंसी आई हुई है, यहाँ पे डिप्लोमा वाले हैं, ये तीनों पोस्ट आपकी बीटेक वालों के लिए, तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा। और इसमें आपका डिग्री अलाउड नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है higher technical qualification like BTech, B MTech with और without diploma is not allowed, ठीक है। इसके बाद आपको पोस्ट कोड जो बीटेक वालों के लिए है वो यहाँ पे रहने वाला है कि कितना आपका मिलेगा, तीस हजार रुपये बेसिक पे सैलरी है, फिर इंडस्ट्रियल आईडी आपको मिलेगा, एच आर ए मिलेगा, पैक्स आपको मिलने वाला है, ठीक है। यहाँ पे तीस हजार, थ्री परसेंट, एक लाख बीस हजार विथ, ये सारी चीजें यहाँ पे दी गई है। और पोस्ट कोड दो सौ ग्यारह, दो सौ बारह जो डिप्लोमा वालों के लिए है वो आपका रहने वाला है आपका तेईस हजार plus industrial D A plus H R A. यहाँ पे अदर बेनिफिट्स भी H R A will be paid power grid corporation के आधार पर आपको दिया जाएगा। एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद बात करते हैं कि इम्पोर्टेंट इंगेजमेंट इंफॉर्मेशन है आपका यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस में आपका वन आवर का टेस्ट होगा जिसमें आपके टेक्निकल नॉलेज के पचास क्वेश्चन होंगे, आपके पचास क्वेश्चन रहने वाले हैं, एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन रहने वाला है, पचहत्तर नंबर का टोटल ये रहने वाला है। ऑल क्वेश्चन यहाँ पे चार नंबर चार ऑप्शन के साथ रहने वाले हैं, ठीक है। और आपका equal weightage and there are no negative marking, यानी निगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है। और सभी क्वेश्चन आपके एक नंबर का रहने वाला है। टेक्निकल से पच्चीस पचास क्वेश्चन, एप्टीट्यूड से पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाना है।
अनरिजर्व के लिए मिनिमम पासिंग मार्क चालीस परसेंट है और रिजर्व पोस्ट के लिए मतलब under E W S, S C, S T, O B C के लिए तीस परसेंट मिनिमम पासिंग मार्क है। वेट तो इसके काफ़ी हाई जाती है, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। फॉर फील्ड सुपरवाइजर उनके लिए पचास क्वेश्चन आपका डिप्लोमा बेसिस पे है, पच्चीस क्वेश्चन आपका logical reasoning, data interpretation, comprehension, vocabulary, data efficiency के साथ आपका रहने वाला है। वही चीज़ें आपका चालीस परसेंट तीस परसेंट यहाँ भी लागू होगा, ठीक है। फीस जो लगने वाली है बीटेक वालों के लिए यानी कि फील्ड इंजीनियर के लिए लगने वाली है वो चार सौ रुपये रहने वाला है आपका, और दो सौ ग्यारह दो सौ बारह यानी डिप्लोमा वालों के लिए आपकी जो फीस लगने वाली है वो आपकी लगने वाली है तीन सौ रुपये आपका यहाँ पे लगने वाला है। तो फॉर्म फिल स्टार्ट होगा वो आपका स्टार्ट होने वाला है, मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। पेमेंट आप ऑनलाइन आपको करना पड़ेगा, ऑनलाइन के लिए पूरा डिटेल है यहाँ पे क्या क्या चीज़ें चाहिए आपको वो चीज़ें ध्यान रखिएगा। पंद्रह नवंबर, और यहाँ पे ये आपको दिया गया है, लास्ट में थोड़ा इन्फॉर्मेशन है। इंपॉर्टेंट डेट्स, ओपनिंग डेट आप ऑनलाइन सबमिशन, ऑनलाइन सबमिशन की जो ओपनिंग डेट होगी वो इक्कीस नवंबर से स्टार्ट होगा आज शाम पाँच बजे से, और ये आपका चलने वाला है क्लोजिंग डेट ग्यारह नवंबर रात ग्यारह बजे तक, यानी ग्यारह दिसंबर तक। तो इक्कीस से लेकर ग्यारह बीस दिन का टाइम आपके लिए काफ़ी पर्याप्त रहने वाला है। वहाँ पे आप फॉर्म जरूर फिल कर लीजिएगा, बहुत बम्पर वैकेंसी है, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले दोनों के लिए बहुत टॉप वैकेंसी रहने वाली है। Cut off mark purpose upper upper age limit और पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस के आधार पर आपको कट ऑफ डेट बताई जाएगी, वो सारी चीज़ें हैं। तो एग्जाम के लिए आप रेडी हो जाइए। Date of interview screen test will be notify soon. Screening test और या इंटरव्यू के लिए आपकी डेट जल्दी डिसाइड की जाएगी। तो इक्कीस नवंबर से आपका ग्यारह दिसंबर तक फॉर्म फिल होने वाला है और आठ सौ टोटल वैकेंसी रहने वाली है। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसमें पाँच सौ तीस वैकेंसी लगभग। पीजीसीआईएल की Website पर जाएंगे आपको सारी चीज़ें वहाँ डिटेल मिल जाएगी। तो यहाँ पे तो बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। टोटल अस्सी पोस्ट है आपके रहने वाली फील्ड इंजीनियर के लिए, जिसमें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, I T है। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे आपके लगभग सात सौ बीस पोस्ट रहने वाले। तो बहुत अच्छी वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। तो डिप्लोमा बीटेक वाले जुट जाइए, जिनको P G C I L power grid corporation में जॉब चाहिए, बहुत ही अच्छी वैकेंसी रहने वाली है। तो खुशखबरी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की, आप भी हमारे साथ एक चीज़ें शेयर कर सकते हैं, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसे लगी, बुक रिव्यू चाहते हैं, इस पर टेस्ट सीरीज चाहते हैं, क्या चाहते हैं वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए कि लेटेस्ट जो वैकेंसी की अपडेट है वो यूथ के चैनल पर मिलने लगी है। Thank you guys, यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।